नमस्कार। लाइफ में khush kaise rahe, मुझे लगता है दुनिया का सबसे बड़ा और बहुत ही मुश्किल क्वेश्चन, लाइफ में khush kaise rahe. आप कहोगे सर ये इतना बड़ा मुश्किल क्वेश्चन है, बिल्कुल ये बहुत ही टफ क्वेश्चन है। आज के दौर में, in present time life of people, हर इंसान कहीं ना कहीं दुखी है, हर इंसान कहीं ना कहीं खुशी की चाहत रखता है, लेकिन उसे दुखी दुख मिलता है। कोई इंसान अपने बिजनेस को लेकर दुखी है, कोई इंसान अपनी बच्चों को लेकर दुखी है, कोई इंसान अपनी फैमिली को लेकर दुखी है, कोई इंसान अपने फ्रेंड को लेकर दुखी है, कोई व्यक्ति अपनी जॉब के लेकर दुखी है, कोई इंसान अपनी सामाजिक प्रतिष्ठा को लेकर दुखी है, कोई इंसान अपने समाज के लोगों से दुखी है। हर इंसान कहीं ना कहीं किस न किस रूप में दुखी है ही है। बहुत से लोग मुझे क्वेश्चन पूछते हैं, सर आप हमें थोड़ा ये बताइए हम khush kaise रहें। अधिकतर लोगों से मैं यही क्वेश्चन सुनता हूं कि सर आप इतनी बातें बताते हो, इतना कहते हो, हमें बस ये बताइए कि khush kaise रहा जाए। तो मैंने भी सोचा कि यार khush kaise रहा जाए, ऐसा असंभव है कि आम आदमी के और किसी भी इंसान के जीवन में दुख नहीं आए, ऐसा तो असंभव है, चाहे वो अमीर व्यक्ति हैं या चाहे वो लोअर व्यक्ति हैं, चाहे वो मिडिल व्यक्ति हैं। भगवान श्री कृष्ण ने स्वयं गीता में कहा कि सुख दुख तो दिन और रात की तरह है, ये दोनों आते और जाते रहेंगे। लेकिन अगर कुछ ऐसी परिस्थिति, कुछ ऐसी आदतें अगर आप बना लेते हो ना, तो आप दुख में भी खुशी खुश रह सकते हो। आपके दुख के दिन भी आराम से कट जाएंगे। आप पूरी तरह दुख से विमुक्त नहीं हो सकते हो। दुख तो आपके जीवन में आएगा, लेकिन आप ये कर लेना तो आपका दुख इजीली कट जाएगा और आप हमेशा अधिकतर आप खुश रहना सीख जाओगे। छोटी-छोटी बातों पर भी आप दुखी नहीं होंगे। ये तीन बातें ऐसी हैं जो अपने जीवन में उतारना, अपनी लाइफ में एक्सेप्ट कर लेना, इससे आप अधिकतर खुश रहोगे। दुख आएगा तो भी आपके जीवन में निकल जाएगा। तो वो तीन बातें क्या हैं आज अपन जानेंगे। नंबर वन, जो बदला जा सके उसे बदलिए। आपके लाइफ में बहुत सारी चीज़ें ऐसी है, जैसे आपका बिजनेस, आपको लगता है कि मैं अपने बिजनेस को बदल सकता हूं तो बिजनेस को बदल दीजिए, उसके साथ आप खुश नहीं है तो उसको बदल दीजिए। आपको लगता है कि यार जॉब है यार, इस जॉब को मुझे बदलना चाहिए, इस जॉब के साथ मैं खुश नहीं, तो उसको बदल दीजिए।
आपको लगता है कि आपकी फैमिली, अगर आपकी फैमिली से अगर आप दुखी हो तो आपकी फैमिली को अगर आप, आप उसको चेंज तो नहीं कर सकते हो, आपकी फैमिली में उनको सुधारिए, उनको सुधार सकते हो तो सुधार दीजिए। कुछ ऐसी ऐसी चीज़ें हैं कि जिसको आप अगर बदल सकते हो, जैसे किसी वर्क प्लेस पे आप काम कर रहे हो, आपको लगता है कि यार मैं यहाँ काम करने से खुश नहीं, तो उस वर्क प्लेस को बदल दीजिए। आपके अगर हाथ में जो चीज़ बदलने की, बदलने की है ना, उसको आप बदल दीजिए तो आप खुश रह सकोगे। सेकंड, जो बदला ना जा सके उसे स्वीकारिए। आपको लगता है कि आपकी फैमिली को लेकर आप दुखी हो, आपने खूब कोशिश कर दी कि आप अपनी फैमिली को सुधारें, लेकिन आपकी फैमिली अगर नहीं सुधर रही है तो उसे स्वीकार कर लीजिए। कुछ चीज़ें ऐसी है ना जिसको आप बदल नहीं सकते हो, और आप बदल नहीं सकते हो तो आप अंदर ही अंदर दुखी हो रहे हो। दुखी मत होइए, उसे आप स्वीकार कर लीजिए कि यही मेरे जीवन का सत्य है और इन्हीं के साथ मुझे जीना है और इन्हीं के साथ मुझे आगे बढ़ना है, तो, तो आप खुश रह पाओगे। अदरवाइज आप उनके साथ में वापस गुत्तम गुत्ता और वापस वही बातें और वही है और वापस आप हमेशा दुखी रहेंगे। आपको लगता है कि यार ये बिजनेस मेरे लिए सेट नहीं है, लेकिन फिर भी आपको लगता है कि यार मैं इस बिजनेस को नहीं बदल सकता हूँ, तो उस बिजनेस को स्वीकार करिए और उसे कुछ नया करने की कोशिश कीजिए, उसको कुछ नया आगे बढ़ाने की कोशिश करिए। आपकी जॉब है, जैसे आप गवर्नमेंट जॉब में हो, वहाँ पर हज़ारों तरह की मुश्किलें आती है, कभी बॉस से, कभी अपने साथ कलीग से, और बहुत सारी अनबन भी होती है। तो आप क्या सकते हो, आप अपनी जॉब बदल सकते हो? नहीं बदल सकते हो। जो है उस परिस्थिति को आप स्वीकार कर लीजिए। आपकी प्राइवेट जॉब है, आपको रोज़ मानसिक टेंशन होती है, लेकिन आप उसको नहीं बदल पा रहे हो, तो उस चीज़ को स्वीकार कर लीजिए। जिस चीज़ को आप स्वीकार कर लोगे ना, थोड़े टाइम में आपको अटपटा लगेगा, लेकिन धीरे धीरे आप हैबिचुअल हो जाओगे और फिर आप एक हर चीज़ को एक नॉर्मल तरीके से लेने लगोगे और आप कभी दुखी नहीं होंगे। तो ध्यान रखना, जिस चीज़ को आप बदल न सके उसे स्वीकार कर लीजिए। थर्ड एंड लास्ट, अगर किसी चीज़ को बदला ना जा, जा सके कोई बात नहीं, अगर किसी चीज़ को आप स्वीकार नहीं कर पा, पा रहे हो कोई बात नहीं, लेकिन अगर इन दोनों ही सूरत में आप कुछ नहीं कर पा रहे हो तो उस चीज़ से आप दूर हो जाना। जिसे आप स्वीकार न कर सको उससे दूर हो जाए। आपको लगता है कि यार ये जॉब मेरे लिए सेटल नहीं है, तो उस जॉब को क्विट कर दें। आपको लगता है कि यार ये फ्रेंड्स यार मैंने उनको काफ़ी समझाया फिर भी ये फ्रेंड नहीं समझते, तो उन फ्रेंड्स को आप छोड़ दें। आपको लगता है कि यार ये वर्क प्लेस बहुत कोशिश करने के बाद भी मैंने बदला लेकिन नहीं बदला, मैंने स्वीकारा लेकिन नहीं स्वीकार पाया, तो उस जगह उस वर्क प्लेस से क्विट हो जाए। मतलब जिस चीज़ को आप स्वीकार नहीं कर पाए, जिस चीज़ को आप बदल नहीं पाए, उस चीज़ से दूर हो जाए, तभी आप जीवन में खुश रह पाओगे। वरना आप बार बार उसी कार्य को करोगे और आपके मन में अशांति है तो आप कभी खुश नहीं रह पाओगे।